गुड मॉर्निंग डियर स्टूनेंट्स सब्जेट हिंदीज स्केंडर्ड थर्ड सेमिस्टर टू लेशन नमबर फिप्टिन आज हम पढ़ने वाले हैं आपको विद्यार्थी मित्रो देखना है समझना है फिर फिर प्रैक्टिस करना है बुक में और नोटबुक में देख देखके लिखना है आज जो लेशन विद्यार्थी मित्रो पढ़ने वाले हैं उसका नाम है संक्याए मिन्स नमबर्स तो एक पढ़ो समझो और लिखो रीड अंडरस्टैंड एंड राइट एक, एक, दो, दो तीन, तीन चार, चार पाच, पाच चो, चो साथ, साथ आठ, आठ नव, नव नमबर्स में दिये हुए है और वर्ट्स में भी दिया हुए है संक्या जो है फिगर और वर्ट्स दोनों में दिये हुए है आपको भी उसी तरह से देख देख के लिखना है प्रैक्टिस करना है ग्यारा, ग्यारा बारा, बारा हा तेरा, तेरह हा चो, चोजह पंदरा, पंदरह सोला, सोला हा सत्रा, सत्रा हा अठ्रा, अठ्रा हा उननिस, उननिस, बीस, बीस इस तरह से विद्याथ मित्रो आपको फिर से लिखना है और फिर उसी को सब्दों में भी लिखना है स्वाध्याए एक्सरसाइज नीचे दी गई संक्याए लिखो कुछ ब्रैक्ट खाली है यह से 1 से 20 तक दिया हुआ है 1 लिखा वाए तो नहीं लिखावा है तो इस तरह के जो ब्रैक्ट खाली है उसको 1 से 20 तक के नंबर आपको लिखने और कॉम्प्लीट करने है Q2 प्रत्यक समुव के चित्रों को गिनकर नीचे उनकी संक्या अंको तता शब्दों में लिखो Count the number of pictures in each group and write it in figures and words तो आपको क्या करना है आपको ये जो चित्र दिये हुए है इसको गिनना है और उनको लिखना है जैसे 1,2,3,1,2,3,3,4,5,6,7,7,7 मतलब figures में भी लिखना है और words में भी आपको लिखना है इस तरह से ये चित्रों जो दिये हुए है उनको count करना है और फिर उसको figure और words दोनों में आपको लिख के ये जो है page number 34 complete करना है विद्यारती मित्रों इसे स्रिप आप textbook में करेंगे notebook में इसमें करने के जरूत नहीं है page number 35 इसमें आपको क्या करना है question number 3 नीचे दी गई संक्याओ को शब्दों में लिखो write the number